मित्रों चैमातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में चैमातादी चरू लिखें मातारानी आप सभी का कल्यान करेंगे मित्रों वर्स 2023 में पिठोरी अमोस्या कम मनाई जाएगी जानिये सही तिनव तारिक क्या है पूझा का सुभ मुहुरत कभ है पूझा विधी क्या है और आमवस्याथित ही कभ सुरू होगी कभ समाप्थ होगी जानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आप से रिक्वेष्ड है की अभीन तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करेंगे और वेलियोग पसंद आएगी तो वेलियोग को लाइक करेंगे और जादे से जादे सेयर करेंगे मित्रों हेंदो पंच्यांग के अनुसार भादरपद मास के ख्रिश पक्ष के अंतिम तिथी को भादरपद आमवस्या के नाम से जाना जाता है। भादरपद मास में पढ़ने वाली आमवस्या को पिठोरी आमवस्या, पिठोरी अमवस्या अथवा भादरपद आमवस्या के नाम से भी जाना जाता है। हिंदु धर्म की मान्यता के अनुसार इस दिन माता पार्वती ने इंद्राणी को यह प्रत रखने के लिए कहा था इसलिए आज के दिन माता दुर्गा का पूजन किया जाता है इस आमवस्या के दिन बिबाहित महिलाएं अपने सुखी बैबाहित जीवन के लिए यह प्रत र बनाई जाती है और उनकी पूजा किया जता है अयसी माननेता है कि इस दिन विवाहित महिलाएं अपनी संतान के कुसल मंगल की कामना के लिए उनकी लंबी आयू के लिए पुत्र प्रात्ती के लिए और परिवार की कुसलता के लिए पिठावरी आमवस्या का ब्रत करती हैं इस आमवस्या का ब्रत सभी आमवस्या से ज़्यादा फलदाई होता है और इस दिन सुभागन महिलाएं कुछ बच्चों को सुदसा का हारी भोजन बना कर खिलाती है इससे बिशियस लब की प्रात्ति होती है ऐसी मान्यता है कि इस दिन सुबह जल्दी उठकर किसी भी पवित्र नदी या सरोवर में इसनान करने का बिशियस महत्तो है इस दिन नदी में इसनान करने से ब्यक्ति के सभी पापों से मुक्ति मिलती है मित्रु अब पिठावरी आमवस्या ब्रत की पूजा बिधी को भी जान लेते हैं जो इस प्रकार है इस दिन ब्रत रखने वाली सभी माताएं सुर्यवदर से पहले उठकर और इसनान आदि करके स्वच कपड़े पहन कर पूजा में 64 आटी की मूर्ती बना कर 64 देवियों का सोरूप मान कर पूजा इस्थल पर रखकर पूजन किया जता है और माता दुरगा को प्रसाथ की रूप में नारियल अथवा घर के बने भोजन का भोग लगा कर माता दुर्गा को सिंदूर चढ़ा कर फिर एक ब्रामण को भोजन करा कर स्वाइम भी भोजन ग्रहन करकी पिठावरी के ब्रत को तोड़ा जाता है मित्रों अब आपको बता दे कि वर्ष दुहज्या तेईस में पिठावरी अमोस्या 14 सितंबर दिन गुरुवर को मनाई जाएगी प्रदोस्त काल में पिठावरी पूजा का सुब महुर्त है 14 सितंबर दोहज्या तेईस को साम 6 बचकर 13 मिनट से लेकर साम 8 बचकर 32 मिनट तक रहेगा पूजा की कुल आओधी होगी 2 घंटे 20 मिनट आमोस्या तिथी प्रारंब होगी 14 सितंबर दोहज्या तेईस को साम 4 बचकर 48 मिनट पर आमोस्या तिथी समाप्त होगी 15 सितंबर दोहज्या तेईस को साम 7 बचकर 9 मिनट पर